दोस्तो टेक्नो मूबाइल ने दो डिवाइसेस लॉंच किया है एक तो है यह स्मार्टफून टेक्नो स्पार्क 6 एयर जो 6000 इमेज की बैटरी के साथ में आता है और इसमें 7 इंच का डिस्प्ले है बड़ा डिस्प्ले है प्राइजिंग है 7999 रुपीज और एक और डिवाइस लॉंच किया है जिसका नाम है टेक्नो मिनी पॉज एमवन और इसका प्राइजिंग बहुत ही इंप्रिसिव किसम का है 799 रुपीज तो इस वीडियो में मैं इन दोनों प्रदक्स की अन्बोक्सिंग करने वाला हूं इसलिए देखते रहे हैं तो दोस्तों चलिए मैं आपक टेक्नो मिनी पॉड एमवन जिसका प्राइजिंग है 799 रुपीज तो प्राइजिंग डोनों का ही काफी इंप्रिसिव किसम का है तो सबसे पहले यह जो स्पार्क 6 एयर है इसकी अन्बोक्सिंग करते हैं जो की स्पेसिफिकेशन है वो यहां पर बॉक्स पर डीटेल्स में दिया हुआ है चले मैं आपको डारेक्ली इसकी अन्बोक्सिंग करके बताता हूं तो बॉक्स में आपको यह हैंसेट मिलने वाला है यह ओशन ब्लू कलर वेरियंट है देख सकते हैं कि थोड़ा सा शेड भी आपको देखने को मिल रहा है इसके अलावा बॉक्स में वारंट चारजर दिया हुआ है यह 5V 2A का चारजर है नॉर्मल 10W का चारजर है अगर आपने नोट किया होगा इसमें सिलिकॉन केस या नॉर्मल केस जो है स्मार्टफोन के लिए वो नहीं दिया हुआ है चलिए अब मैं आपको यह जो टेक्नो मिनी पॉड्स M1 है इसकी अन्बोक्स लाओ इसका छारजिंग केस है काफी छोटा किसम है और वैसे यह मिनी पॉड्ट है मतलब कि यह मिलने वाला है और यह सका चारजिंग केस पाद लेकिन यह चीज़ मने एकसपक नहीं किया था बॉक्स में यह कवरिंग दिया हुआ है यह जो केस है इसके Judge facts इस case को added production भी provide करेगा और काफी impressive किसम का भी लग रहा है तो इसके अलावा box में ये USB to micro USB data cable दिया हुआ है और साथ में ये attachment भी दिया हुआ है ताकि आप असानी से ये जो protective case है इसमें आप इसे इस परकार से लगा सकते हैं और इस attachment को आपका जो backpack है उसके साथ में भी connect कर सकते ह है तो overall जो packing है काफी impressive किसम की है चलिए अब मैं जो smartphone है techno spark 6 air इसके बार में बताता हूँ ये ocean blue color variant है और देख सकते हैं कि एक तरह से आपको gradient blue texture देखने को मिलता है वैसे इसका बैक है ये plastic का बना हुआ है और अगर आप यहाँ पर side में देखें तो यहाँ पर भी एक design दिया fingerprint sensor दिया हुआ है triple AI cameras दिया हुआ है quad led flash है power button और volume rocker right hand side पर है left hand side पर SIM tray है इसे मैं आपको eject करके बता देता हूँ वैसे इसमें triple slots दिया हुआ है एक dedicated micro sd card slot और नीचे की तरफ audio jack है micro usb port है और microphone दिया हुआ है ये लिजी handset को मैंने on कर दिया है और खास करके जितने भी ये techno क smart phones होते हैं इनका खास करके जो UI होता है और जो default wallpaper जो होता है जैसे कि आप देख सकते हैं काफी impressive किसम का होता है तो screen की quality काफी बढ़िया है और वैसे भी दोस्तों ये 7 inch का screen है लगता नहीं है क्योंकि diagonally ये 7 inch है और इसमें जो massive battery है दोनों का combination है बहुत ही बढ़िया है खास HD plus resolution के साथ में आता है 20.5 is to 9 का aspect ratio है 90.6% screen to body ratio है 480 nits brightness के साथ में आता है screen की quality काफी बढ़िया है इसमें 2GB RAM है 32GB storage है और 1 TB तक का microSD card का आप इस पर upyork कर पाएंगे camera की अगर बात करें तो rear side पर triple cameras दिया हुआ है जिसमें 13 megapixel का primary camera है 2 megapixel और AI lens camera दिया हुआ है तीन cameras है पीछे की तरफ और जो front camera है वो 8 megapixel का है और interesting चीज़ यह है कि यह जो front camera है इसके साथ में dual LED flash built in आता है जो कि आम तोर पे आपको दूसरे smart phones पर नहीं मिलता है तो खास करके अगर आप low lighting condition में selfie खिशना चाते हैं तो यह smart phone पर आपको बढ़िया output मिल जाएगा इन द चीज़ इस smart phone की यह है कि यह audio share support करता है आप तीन Bluetooth speakers या फिर दो Bluetooth earphones simultaneously इस smart phone के साथ में connect कर पाएंगे और यह direct sound technology support करता है इसमें high OS 6.2 run हो रहा है based on android 10 go edition और hardware के अगर बात करें तो इसमें Mediatek Helio A22 quad core processor का उप्योग किया गया है यह dual band Wi-Fi support करता है इसमें Bluetooth 5.0 technology का उप्योग किया गया है और 6000 image की battery है जो कि आपको आसानी से बहुती बढ़िया बैटर लाइव देदेगी तकरीबन तीन दिन का usage time लेकिन बॉक्स में 5 वोल्स टू आम का charger दिया हुआ है और यह जो मिनी पॉट्स की अगर बात करें तो इसकी जो बिल्डर फिनिशिंग है बहुती बढ दिया हुआ है इसलिए इसका नाम है मिनी पॉट्स यह टच सेंसिटिव बटन्स है LED नोटिफिकेशन भी यहां पर दिया हुआ है यह charging points सबसे पहले तो यह जो charging point है इसके पर एक फिल्म लगा हुआ है उसे आपको निकालना है ताकि यह बट्स है यह चार्ज हो पाएं यह अब यह चार्ज हो रहा है और यहां पर आपको LED लाइट भी दिख रहा है मतलब कि जो charging case है उसका LED लाइट कितना बैटरी बचा हुआ है इस charging case में इसमें Bluetooth 5.0 technology का उप्योग किया गया है 50 mh की बैटरी है in mini M1 earbuds में और आपको तकरीबन 6 घंटे का playback time दे सकता है और जो charging case है उसमें 100 mh की बैटरी है और आपको तकरीबन 18 घंटे का usage time मिल सकता है एक full charge पर वैसे यह जो earbuds है यह ENC के साथ में आता है environmental noise cancellation जब आप किसी से बात करते हैं तो दूसरे वेक्तिव को आपकी आवाज बहुत ही clearly सुने देगी और यह काफी बढ़े तरीके से काम भी कर रहा है यह IPX4 certified है water or sweat resistant है तो दूसरो सबसे पहले तो बात करते हैं जो टेक्नो स्मार्टफोन है टेक्नो स्पार्क 6 air की अब यह जो स्मार्टफोन है खास करके उन लोगों के लिए बनाया हुआ है जो जादा content डिखते हैं और खास करके जो students है जो आज की तारीक में online education कर रहे हैं घर से उनके रिए बड़ा screen ज़रूरी है तो यह जो स्मार्टफोन है इसमें 7 inch का screen है HD plus resolution के साथ में आता है screen की quality काफी बढ़िया है और उससे भी बढ़िया चीज यह है कि इसमें 6000 image की battery है जो कि आपको बहुती बढ़िया battery life देने वाली है यह जो स्मार्टफोन है इसमें quad core processor का उपयोग किया गया है वैसे जो quad core processor है definitely उतना powerful नहीं होता है जितना की octa core होता है लेकिन normal usage के लिए यह जो quad core processing power है more than sufficient है और यह जो techno स्मार्टफोन होते हैं इनके साथ में आपको one time screen replacement का promise भी मिलता है in case अगर आपका screen जो है वो damage हो जाता है तो मुझे लगता है कि आज no mini pods M1 का सवाल है यह जो device है यह एक तरह से single earbud है लेकिन इसकी quality है काफी अच्छी है और जो battery life है वो भी काफी बढ़िया है अब क्यूंकि यह single earbud है आपको stereo effect तो नहीं मिलने वाला है pricing बहुत ही बढ़िया है 799 rupees अगर मैं ऐसे rating दू तो मैं इस audio device को 4 out of 5 की rating दूंगा यह बहुत ही बढ़िया option है खास करके जब आप driving करते हैं या फिर अगर आपको hands-free calling करना है तो calling के बहुत ही बढ़िया है लेकिन music के लिए भी काफी बढ़िया है लेकिन individual earbuds में आपको जैसे कि मैंने कहा stereo effect नहीं मिलता है तो वह एक disadvantage है अन्य था काफी बढ़िया option है pricing भी काफ